Hello students, welcome to extra classes. I am Ishwar Vishwas, a passionate biology lecturer. देखिए, जब मैं ऑनलाइन क्लास ले रहा था तो ये पहला LECTURE मैं रिकॉर्ड नहीं कर पाया, लेकिन अब मैं इसको दोबारा से रिकॉर्ड कर रहा हूँ और इसको देख करके अपने नोट्स कंप्लीट कर लीजिएगा। बाकी क्लासेस लाइव चलेंगी, ठीक है, और उसकी भी रिकॉर्डेड वीडियोस बाद में अपलोड हो जाएँगी। तो अब मैं डबल डबल मेहनत कर रहा हूँ आप लोगों के लिए। तो स्टार्ट करते हैं आपका जो चैप्टर है, चैप्टर नंबर 21, एकदम नया चैप्टर, जिसका नाम है न्यूरल कंट्रोल एंड कोऑर्डिनेशन। तो जितना पहले LECTURE में है उतना ही कवर करेंगे, ज़्यादा नहीं पढ़ाऊँगा, इसको बस देख लेना, ये जरूरी है आपके लिए, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं चैप्टर को, और इस LECTURE वन को मैं दो पार्ट में डिवाइड कर रहा हूँ। ये है LECTURE वन का ए पार्ट, इसका बी पार्ट भी मैं अपलोड कर दूँगा जल्दी ही, जिसमें मैं सिर्फ और सिर्फ न्यूरॉन्स पढ़ाऊँगा, ठीक है। लेकिन इसमें मैं आपको पढ़ा रहा हूँ introduction part only. Okay, so here we go. देखिए, इसको पढ़ाने के लिए मैं जो रेफरेंस ले रहा हूँ जिन भी बुक्स का, तो अच्छी अच्छी बुक्स मैंने सेलेक्ट करी हैं और इनका कोई तोड़ नहीं है इन बुक्स का, मतलब बहुत ही अच्छी बुक्स है। Now the books are the, पहले मैंने लिया है ट्रूमैन्स की बायोलॉजी, दूसरा है Tortora human physiology, and the third one is your cute C N C E R T. Okay, तो देखिए बात करते हैं, इंट्रोडक्शन से स्टार्ट करते हैं, और आपके चैप्टर का नाम है कंट्रोल एंड कोऑर्डिनेशन, ठीक है, neural control and coordination actually. तो इसमें हम सिर्फ नर्वस सिस्टम वाले हिस्से की ही बात करेंगे। हमारी बॉडी को एक और सिस्टम कंट्रोल करता है जिसका नाम है एंडोक्राइन सिस्टम। हम उसकी बात इस चैप्टर में नहीं करेंगे, लेकिन जहाँ जरूरत पड़ेगी वहाँ मैं उनकी बात करूँगा अभी, तो घबराए नहीं, ठीक है। अच्छा जी, तो बात कर रहे हैं, स्टार्टिंग कर रहे हैं इस डेफिनेशन से जिसका नाम है कोऑर्डिनेशन। को मतलब साथ में, ठीक है। तो जब हमारे बॉडी के दो या ज्यादा ऑर्गन आपस में क्या करते हैं, इंटरेक्ट करते हैं, ठीक है, याद रखना इस वर्ड को, याद रखना, ये आपस में क्या करते हैं, इंटरेक्ट करते हैं, एंड एक दूसरे के फंक्शन को भी क्या करते हैं, ये कॉम्प्लीमेंट करते हैं, मतलब पूरा करते हैं। मतलब एक ऑर्गन के बिना दूसरे ऑर्गन का काम कंप्लीट नहीं होगा। फॉर एग्जाम्पल, जब आप रनिंग कर रहे होते हैं, ठीक है, जब आप रनिंग कर रहे होते हैं, जब रनिंग कर रहे होते हैं तो रनिंग के दौरान आपकी जो किडनी है, किडनी के ऊपर एक ग्लैंड है जिसका नाम है एड्रीनल ग्लैंड। तो एड्रीनल ग्लैंड एक हार्मोन प्रोड्यूस करती है जिसका नाम है एड्रीनलिन, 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 और एक और हार्मोन निकलता है इसका नाम है नॉर एड्रीनलिन, ठीक है। अच्छा, हालाँकि और भी बातें मैं करूँगा फ्यूचर में, लेकिन कोई बात नहीं। तो नो, ये दोनों जो हार्मोन है, ये दोनों हार्मोन जा करके हार्ट बीट को बढ़ा देंगे। हार्ट बीट बढ़ा देंगे। हार्ट बीट बढ़ेगा तो हार्ट रेट बढ़ेगा। ज़्यादा से ज़्यादा ब्लड पंप होगा। अब जब ज़्यादा से ज़्यादा ब्लड पंप होगा तो ज़्यादा से ज़्यादा ऑक्सीजन लोगों के पास पहुँच पाएगी। लेकिन सर ये ऑक्सीजन कैसे पहुंचेगी? इसके साथ साथ आपका ब्रीथिंग रेट भी बढ़ेगा। तो ब्रीथिंग रेट जो आपकी सांस लेने की रेट है वो भी बढ़ेगी। तो देखिए, हम जब रनिंग कर रहे हैं तो एक्चुअल हमारी बॉडी की नीड है कि हम ज़्यादा से ज़्यादा ब्लड को क्या कर दें प्योरीफाई कर दें, फ़िल्टर कर दें। इन सब के लिए ये जो किडनी का फ़ंक्शन है, ये अकेला ये काम नहीं कर सकता है। इसके लिए इसको चाहिए हार्ट, और हार्ट भी अकेला नहीं है, इसके चाहिए लंग्स। तो ये सभी फ़ंक्शन एक दूसरे से क्या कर रहे हैं, कॉम्प्लीमेंट कर रहे हैं, और ये सभी ऑर्गन आपस में देखो इंटरेक्ट भी कर रहे हैं, देख सकते हो आप लोग यहाँ पे, ठीक है। तो ये कोऑर्डिनेशन एक ऐसी प्रोसेस है जिसकी मदद से दो या दो से ज़्यादा ऑर्गन आपस में इंटरेक्ट करते हैं, ठीक है। मैं बार बार इंटरेक्ट पे फोकस क्यों करवा रहा हूँ भाई, इसमें कुछ कंसेप्ट है भाई, याद रखना। इंटरेक्ट बोला है मैंने, ठीक है, इंटरेक्ट इस वर्ड पे फोकस रखना, क्योंकि अभी जो मैं एक और डेफिनेशन बताऊँगा वहाँ तुम्हारा दिमाग घूम जाएगा फिर, ठीक है। अच्छा जी, तो आपको पता चल गया कि कोऑर्डिनेशन में जो हमारे अलग अलग ऑर्गन्स है वो आपस में क्या करते हैं, इंटरेक्ट करते हैं और एक दूसरे के फ़ंक्शन को कंप्लीट कराने में भी हेल्प करते हैं। Now the next definition is integration. What is integration? ये भी एक प्रोसेस है जिसमें क्या होता है, अब दो या दो से ज़्यादा जो ऑर्गन है वो एक फंक्शनल यूनिट की तरह काम करेंगे और साथ साथ काम करेंगे। जैसे कि इसके साथ इसने काम किया, इसके साथ इसने काम किया, ठीक है। तो यहाँ पे जो वर्ड आया है, देखो मैंने वहाँ पे तो क्या बोला था, वहाँ पे बोला था मैंने इंटरेक्ट कर रहे हैं, लेकिन यहाँ पे इस डेफिनेशन में क्या बोलना है आपको, ये वर्क करते हैं एज अ फंक्शनल यूनिट, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है। अगर ये एक साथ जुड़ करके काम कर रहे हैं, देखिए आपने फिजिक्स में एक वर्ड पढ़ा होगा इंटीग्रेशन, इवन मैथ में भी इंटीग्रेशन, डिफरेंशिएशन आपने पढ़ा होगा, ठीक है। इंटीग्रेशन पूछना उन टीचर्स से, इंटीग्रेशन का मतलब होता है जोड़ देना, जोड़ देना, ऐड कर देना, मिला देना, ठीक है, मिला देना, ये होता है, ठीक है। तो यहाँ पे भी तो ये सभी ऑर्गन आपस में मिल करके काम कर रहे हैं, लेकिन यहाँ पे बस ये इंटरेक्ट कर रहे हैं भाई। जैसे इस ये हार्मोन ने यहाँ किया तो ये इस तरह से मैसेज भेज रहे हैं, और इस हार्मोन के द्वारा अगर कुछ भी जाता है तो उसको हम केमिकल मैसेज बोलते हैं, ठीक है, और कुछ नहीं। खैर ये केमिकल मैसेज एक्चुअल में क्या होते हैं और क्या सिर्फ ग्लैंड्स ही मैसेज निकालती हैं ऐसे केमिकल, ये सब मैं आपको बताऊँगा फ्यूचर में, अभी बता दूँगा तो फिर भाई दिक्कत हो जाएगी, ठीक है। चलिए जी आगे चलते हैं फिर इसके बाद आपके सामने, और हम्म। अब हम बात करते हैं, देखो अलग अलग ऑर्गेनिजम्स के अंदर उनके अलग अलग सिस्टम होते हैं तो आपको इन बातों का भी ध्यान रखना है। तो मैं कुछ सेलेक्टेड एग्जांपल मैं आपके सामने ले रहा हूँ, जो कि आपके एनसीईआरटी में दे रखे हैं, ठीक है? हम्म तो सबसे पहले हम बात करते हैं स्पंजेस की। स्पंजेस आपने पढ़ा होगा एनिमल किंगडम में। एनिमल किंगडम में फाइलम पॉरीफेरा में आ रहा था, जिनकी बॉडी में पोर्स होते हैं, ठीक है? हम्म तो पॉरीफेरा स्पंजेस क्यों बोल रहे हैं वो आपको पता होगा, लेकिन एक बात क्या रखना, स्पंजेस के अंदर कोई भी न्यूरॉन नहीं होते हैं। अच्छा आपको न्यूरॉन तो पता ही होगा, नाइन्थ क्लास में पढ़ा होगा भाई न्यूरॉन क्या होते हैं, फंक्शनल यूनिट होते हैं किसकी, आपके नर्वस सिस्टम की। अच्छा आजकल जो ये वर्ड है नर्वस सिस्टम, इसके बजाय एक वर्ड आ गया है जिसको बोलते हैं न्यूरल सिस्टम, ठीक है, तो याद रखना ये बात आपको। अच्छा इसके बाद आगे बात करते हैं स्पंजेस के बाद सीलेंट्रेटा। फाइलम सीलेंट्रेटा में क्या होता है, नर्व का नेट बना होता है और इसको हम प्रिमिटिव नर्वस सिस्टम बोलते हैं, क्योंकि सबसे पुराना नर्वस सिस्टम इसी के पास में है भाई, ठीक है। तो इसके अंदर देखो नर्व नेट बना हुआ है, ठीक है, जैसे कि आप यहाँ देख सकते हो सीलेंट्रेटा में यहाँ दिखा रहा हूँ, ठीक है, यहाँ आप देख सकते हो, यहाँ पे देखो नर्व नेट बना हुआ है, ठीक है, इधर नर्व नेट, इधर इधर सी एनिमनी के जस्ट नीचे, ठीक है जी। अच्छा वापस आते हैं अपना आगे और फिर आगे बात करते हैं फ्लैट वॉर्म्स की। फ्लैट वॉर्म्स में आपके देखो, देखो भाई फाइलम हेलमिन्थिस, ये प्लेटी हेलमिन्थिस में आते हैं, प्लेटी हेलमिन्थिस, ठीक है, प्लेटी हेलमिन्थिस को ही हम लोग फ्लैट वॉर्म बोलते हैं, चपट कृमि हिंदी में, ठीक है। इनके पास दो नर्व कॉर्ड होती हैं, नर्व कॉर्ड को ही हम लोग बंडल बोलते हैं, ठीक है, बंडल। जब नर्व्स आपस में मिलके बंडल बना लें, जब नर्व्स आपस में मिलके बंडल बना लेंगी तो उसको हम नर्व कॉर्ड बोलेंगे, ठीक है, याद रखना। चलो, तो कॉर्ड मतलब बंडल होता है, ये बात आप याद रखेंगे आगे तक, ठीक है। अच्छा, तो फ्लैट वॉर्म का यहाँ पे एग्जांपल मैं ले रखा है प्लेटी हेलमिन्थिस, आप इसको देख सकते हैं इस वाले डायग्राम को, ठीक है, ध्यान से देखो, देखो भाई इसके अंदर देखो दो नर्व जा रही हैं, एक इधर की साइड में एक इधर की साइड में, क्लियर है ना। हम्म तो इसके पास होती है नर्व कॉर्ड। इसके बाद बात करते हैं एनिलिड्स की। एनिलिड्स में आपके अर्थवॉर्म आ जाते हैं और अर्थवॉर्म आपके मेटामेरिज्म शो करते हैं, ठीक है, आपने पढ़ा होगा इलेवेंथ क्लास में, उस उसमें टर्म वन में। तो जो अर्थवॉर्म की बॉडी होती है ये सेगमेंटेड होती है, इसके बारे में कुछ बेसिक्स क्लियर कर दे रहा हूँ। इनकी बॉडी में इस तरह के क्या बने होते हैं, सेगमेंट्स बने हुए होते हैं भाई, सेगमेंट्स, सेगमेंट्स। हम्म अब इनकी बॉडी में सेगमेंट्स बने हुए हैं और हर एक सेगमेंट को हम लोग सीटा बोलते हैं, सीटा, ठीक है, या फिर आप इसको मेटामर बोल सकते हो, मेटामर, ठीक है, ये बोल दो या फिर ये बोल दो। अच्छा जी, लेकिन कंसेप्ट यहाँ पे ये आता है कि इस प्रोसेस, इसको बनने की प्रोसेस को, मतलब जो इस कंडीशन को शो करता है उसको हम बोलते हैं मेटामेरिज्म। इस कंडीशन को क्या बोलते हैं, मेटामेरिज्म।
मेटामेरिज्म, या फिर आप इसको सेगमेंटेशन बोल सकते हो, ठीक है, सेगमेंटेशन। तो ये तो फीचर है भाई इनका, इनकी बॉडी में सेगमेंटेशन दिखेगा ही दिखेगा, बाहर से भी अंदर से भी, ठीक है, बाहर से भी और अंदर से भी। क्लियर है? अच्छा देखो कितने सारे सेगमेंट्स बने हुए हैं, आपने पढ़े होंगे अर्थवॉर्म में, हालाँकि सिलेबस से हट गया था लेकिन फिर भी मैंने पढ़ाया था थोड़ा बहुत, ठीक है। चलो इसके बाद आगे बात करते हैं, इस सबको क्लियर कर देता हूं मैं। हम्म चलिए जी, यहाँ तक हो गया आपका, और अब बात करते हैं इसके आगे। हम्म तो एनलिड्स के अंदर जो क्या है, इनका जो well developed ventral nerve cord होती है, ठीक है, और इनके अंदर पेयर्ड सेगमेंटल गैंग्लिया होता है। देखिए गैंग्लिया क्या है ये मैं आपको बाद में बताऊँगा, ठीक है, आगे अभी आगे आएगा तब हम पढ़ लेंगे, ठीक है। और इनके अंदर सेगमेंटल नर्व्स मिलते हैं, मतलब सेगमेंट्स में डिवाइडेड है नर्व्स, ठीक है। अच्छा, इसके बाद आगे बात करते हैं, बात करते हैं इंसेक्ट्स की, जो कि अभी बहुत तहलका मचाता है इंसेक्ट्स का। अभी जैसे कोरोना की नेक्स्ट वेव आई, इससे जस्ट पहले अभी वो चल रहा था, डेंगू चल रहा था सब जगह, है ना, मॉस्किटो, एडीज मॉस्किटो है उसका, एडीज मॉस्किटो। तो इंसेक्ट क्या है, इंसेक्ट के पास एक ब्रेन है, याद रखना इसके पास सबसे पहले ब्रेन डेवलप हुआ है, इससे पहले कहीं भी हमने ब्रेन नहीं पढ़ाया है तुम्हें, ठीक है। ये प्रेजेंट होता है along with number of ganglia, बहुत सारे गैंग्लिया के साथ, ठीक है, और नर्व्स के साथ। तो नर्व्स क्या होती हैं, नर्व्स में एक तो आपका नर्व सेल होगा और उसके साथ बहुत सारे कनेक्टिव टिश्यू होंगे, ठीक है, बस ये होता है। नाइन्थ क्लास में पढ़ा होगा भाई, बार बार बेसिक क्यों क्लियर करवा रहे हो मेरे से, हाँ हाँ हाँ। चलो जी, बात करते हैं वर्टिब्रेट्स की। तो वर्टिब्रेट्स वो होते हैं जिनके अंदर रीढ़ की हड्डी प्रेजेंट होती है, रीढ़ की हड्डी, ठीक है, बैकबोन, बैकबोन, हम्म हम्म। तो brain is the most complex and advance in primates. तो देखो वर्टिब्रेट में भी सबसे ज्यादा जो एडवांस ब्रेन है वो प्राइमेट्स के अंदर मिलेगा, और प्राइमेट्स में भी जो सबसे ज्यादा एडवांस ब्रेन है वो हमारे पास ही मिलेगा। Human is the most advance animal on this planet. तो ह्यूमन से ज्यादा एडवांस कोई नहीं है, और ह्यूमन के पास ही सबसे ज्यादा एडवांस ब्रेन मिल रहा है, ठीक है। अच्छा, ये बात आप याद रखेंगे, और इस बात की खुशी की वजह से आप प्रसाद बंटवा सकते हो। <laughs> ठीक है, आगे चलते हैं, अब बात करते हैं, थोड़ा सा और पढ़ेंगे इंट्रोडक्शन में, कोई बात नहीं। देखो न्यूरल सिस्टम क्या होता है, तो न्यूरल सिस्टम एक हमारा कंट्रोल सिस्टम है बॉडी का, ठीक है। बॉडी का क्या है, कंट्रोल सिस्टम है, जिसके अंदर एक हाईली स्पेशियलाइज्ड सेल मिलती है जिसको न्यूरॉन बोलते हैं। हालाँकि सिर्फ न्यूरॉन ही नहीं मिलता, न्यूरोग्लिया भी मिलता है, न्यूरॉन भी मिलता है और न्यूरोग्लिया मिलता है, न्यूरोग्लिया जिसको ग्लियल सेल्स बोलते हैं। खैर ये सब मैं आगे पढ़ाऊँगा, मेरे पर रोका नहीं जाता, ठीक है, ये भी डाउट है, ये भी परेशानी है मेरे लिए एक, मैं रुक नहीं पाता हूँ बिना बताए, लेकिन कोई बात नहीं, आगे सस्पेंस बना के रखें, आगे नेक्स्ट LECTURE में जरूर बताएँगे आपको। हम्म तो नर्वस सिस्टम का फंक्शन क्या होता है? देखो भाई तीन ही फंक्शन है इसके मेनली। मेनली अगर मैं सौ बात की एक बात कहूँ आपके सामने तो यही होगा, तीन फंक्शन कौन कौन से हैं। एक तो sensory function, sensory function is like जैसे आप यहाँ खड़े हो, आपने आउटर एनवायरनमेंट में कोई भी गड़बड़ हुई तो आपने उसको डिटेक्ट कर लिया, या फिर आपके शरीर का टेम्परेचर बढ़ रहा है या दर्द हो रहा है, ये भी आपने डिटेक्ट कर लिया। तो सेंसरी का काम होता है डिटेक्ट करना, ठीक है, डिटेक्ट करना, ठीक है जी। हम्म तो इसका काम होता है डिटेक्ट करना। और सब बात करते हैं इंटीग्रेटिव का काम होता है प्रोसेस करना, कोई भी इंफॉर्मेशन है उसको प्रोसेस भी तो करना है, ठीक है। तो प्रोसेसिंग का काम होता है इन नेक्स्ट फंक्शन प्रोसेस करने का होता है। थर्ड फंक्शन होता है मोटर, ठीक है। तो सेंसरी का काम डिटेक्शन है, इंटीग्रेटिव का काम है प्रोसेस करना चीजों को, इंटीग्रेशन करना, इंटीग्रेशन मैंने आपको बताया था क्या होता है। और मोटर का काम होता है स्टिमुलेशन करना या फिर इफेक्टर, ठीक है। मतलब लास्ट में कोई भी अपने रिजल्ट में जो भी वो एक्शन लेगा, जो भी फैसला ये इंटीग्रेशन की प्रोसेस के बाद आएगा, मतलब जो भी प्रोसेस, देखो मैं आपको एक एग्जांपल समझाता हूँ, ऐसा सच में नहीं आएगा। चलो जी आ जाओ ब्लैक बोर्ड पर। हम्म तो देखिए बहुत ही आसान शब्दों में मैं आपको समझाना चाहूंगा। जैसे कि ये है ब्रेन, ठीक है जी, ब्रेन, ब्रेन के नीचे होता है स्पाइनल कॉर्ड। तो ब्रेन और स्पाइनल कॉर्ड, ठीक है, दो बना दिए मैंने यहाँ पे, ये इन्हीं को हम बोलते हैं अपना सेंट्रल नर्वस सिस्टम, क्योंकि बॉडी के एकदम बीच में होता है, यहाँ हेड से लेकर भी एकदम कमर के एकदम बीच में से जो बैकबोन है, ठीक है, वहां से होता हुआ निकलेंगे, ये होता है हमारा सेंट्रल नर्वस सिस्टम। इसके दो हिस्से हैं, एक तो है सेंट्रल नर्वस सिस्टम का पहला हिस्सा, जिसका नाम है ब्रेन, है ना जी, अच्छा ब्रेन, और ये है spinal cord. Spinal cord, cord का मतलब क्या होता है आपको पता होना चाहिए, बंडल होता है, ठीक है, अभी बताया था। चलो जी इसके बाद आगे चलते हैं, और इनके अंदर से निकलती हैं नर्व्स, जैसे कि स्पाइनल कॉर्ड से नर्व्स निकलेंगी, नर्व्स यहाँ से नर्व्स निकल रही हैं, ठीक है, स्पाइनल कॉर्ड से नर्व्स निकल रही हैं, स्पाइनल कॉर्ड से नर्व्स जो निकलेंगी, हम्म नर्व्स, मैंने आपको बताया था नर्व्स क्या होती हैं, ठीक है जी। अच्छा, स्पाइनल कॉर्ड से नर्व्स निकल रही हैं, और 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 आपके ब्रेन से भी कुछ नर्व्स निकलेंगी, ब्रेन से भी कुछ नर्व्स बाहर निकलेंगी, बारह नर्व्स बाहर निकलेंगी, ठीक है, मैं कुछ ही बना रहा हूं। तो ब्रेन से जो नर्व्स बाहर निकल रही हैं इनका क्या नाम है, और जो ये नीचे आपके ये स्पाइनल कॉर्ड से जो नर्व्स निकल रही हैं इनका क्या नाम है। तो ठीक है, आपसे नहीं रुका जा रहा है तो बता देते हैं, इसका नाम होता है क्रेनियल नर्व, ठीक है, इसको हम बोलते हैं क्रेनियल नर्व्स।
जहाँ भी क्रेनियम वर्ड आ जाए ना, समझ लेना ब्रेन से रिलेटेड वर्ड बोला जा रहा है। और जहाँ भी सिफेलो वर्ड आ जाए, समझ लेना हेड से रिलेटेड वर्ड बोला जा रहा है, ठीक है? अच्छा जी, और ये है आपकी स्पाइनल नर्व्स, ये कहलाएँगे आपकी स्पाइनल नर्व्स। अच्छा जी, आप एक बात देखना, नर्व्स के अंदर क्या क्या बताया था मैंने? नर्व्स के अंदर मैंने न्यूरॉन बताए थे, ठीक है? न्यूरॉन, न्यूरॉन होते हैं इनके अंदर। न्यूरॉन क्या होते हैं? हाईली स्पेशलाइज्ड सेल होते हैं। अगर आपको न्यूरॉन का डायग्राम भी याद नहीं आ रहा ना, अगर तुम इतने ही कम कंसेप्ट वाले इंसान हो तो सुनो ध्यान से, न्यूरॉन इस तरह की कोई सेल होती है, आपने पढ़ा होगा बचपन में नाइन्थ क्लास में, नर्व सेल, ठीक है। सजावट के लिए मैं माइलिन शीट बना देता हूँ, हालाँकि ये भी कब कब बनते वो भी बताएँगे। अच्छा जी, तो ये हो गई आपकी न्यूरॉन, हाँ ठीक है, ये होती है आपकी नर्व सेल जो कि हाईली स्पेशलाइज्ड है, ठीक है। बोला गया था अभी अभी कि ये हाईली स्पेशलाइज्ड है। स्पेशल कैसे है बताएँगे, क्योंकि ये डिवाइड नहीं करती। अगर एक बार पूरी बन जाती है ना तो ये कभी जिंदगी में डिवाइड ही नहीं करती, ये हमेशा आपका रे उसमें मिलेगी, इंटरफेज में मिलेगी, इंटरफेज में ये कभी डिवाइड नहीं करेगी, इंटरफेज में मिलेगी, इंटरफेज में, ठीक है। अगर एक बार ये फुली डेवलप हो जाती है तो उसके बाद ये डिवाइड नहीं करती है और ये सिर्फ इंटरफेज में रहती है। और इंटरफेज को क्या बोलते हैं, आपने पढ़ा होगा बचपन में, इसको नॉन डिवाइडिंग फेज बोलते हैं, इसको बोलते हैं नॉन डिवाइडिंग फेज, ठीक है। जब बहुत ज्यादा शॉर्टकट मारने की जरूरत पड़ रही है, कितना लिखूँगा भाई। अच्छा, तो ये ब्रेन और स्पाइनल कॉर्ड मिलके आपका बनाता है ब्रेन और स्पाइनल कॉर्ड मिलके आपका बन जाता है सेंट्रल नर्वस सिस्टम, ठीक है। और जो आपकी क्रेनियल नर्व्स हैं और जो आपकी स्पाइनल नर्व्स हैं, ये मिलके बना देंगी आपका पेरीफेरल नर्वस सिस्टम। इसको पेरीफेरी क्यों बोला है, इसको सेंटर क्यों बोला है? क्योंकि बॉडी के सेंटर में तो ये होता है और बॉडी के सेंटर से एकदम पेरीफेरी तक ये जाते हैं, ठीक है। यहाँ से मैसेज लेके भी आएँगे और मैसेज भेजेंगे भी, यहाँ से मैसेज लेके भी आएँगे और मैसेज भेज भी सकते हैं एक किनारे तक, ठीक है। कोई भी मोटर एक्टिविटीज होगा। अब तो मैं ये सब चीज बता ही देता हूँ, बहुत देर हो गई है, तो सुनिए ध्यान से। आ, तो जो मैसेज को बाहर से लेके आएँगे या फिर डिटेक्ट करेंगे, जो डिटेक्शन का काम करेंगे वो होंगे हमारी सेंसरी नर्व। उसके अंदर कौन सी नर्व होंगी? सेंसरी, ठीक है, याद रखना, इसके अंदर हमारी होंगी सेंसरी नर्व जो डिटेक्शन का काम करेगी। बॉडी के कोई भी मैसेज एक जगह से दूसरी जगह पहुंचाएँगी। पहुंचेंगी कहाँ तक? जहाँ पे कोई भी गड़बड़ हो रही है, जहाँ पे कोई भी डिटेक्शन, इनको कोई भी चेंज फील हो रहा है, वहाँ से ये मैसेज को ट्रांसफर करेंगी सेंट्रल नर्वस सिस्टम की तरफ।
कोई भी मैसेज कहाँ आएगा? सीएनएस के पास आएगा। सीएनएस के अंदर चलेगी प्रोसेस, ठीक है। पहले तो इन्होंने डिटेक्शन कर दिया, डिटेक्शन कर दिया, डिटेक्शन, इन्होंने पता लगाया कि भाई क्या, कहाँ क्या चेंज आया है। अब प्रोसेस होने के बाद फिर वापस से ये उसके रिजल्ट में कोई एक्टिविटी कराएँगे, एक्टिविटी, एक्टिविटी बोल दो या फिर कुछ ना कुछ इफेक्ट जरूर डालेंगे, ठीक है, कुछ ना कुछ इफेक्ट डालेंगे। अब मैं आपको एक बात बता रहा हूं यहाँ पे, क्लियरली याद रखिएगा कि जो डिटेक्शन में जो न्यूरॉन पार्टिसिपेट कर रहे थे वो थे आपके सेंसरी न्यूरॉन। वो कौन से थे? सेंसरी, ठीक है। और जिन्होंने प्रोसेस किया वो बीच के न्यूरॉन है, ठीक है, बताएंगे उनका नाम भी। और जो बाद में लेके जा रहे हैं इसको, जो मूवमेंट या फिर कुछ भी कराते हैं उसको बोलते हैं मोटर न्यूरॉन। तो यहाँ पे मैंने आपको दो तरह के न्यूरॉन पढ़ा दिए, सेंसरी और मोटर। खैर ये भी मैं आपको बहुत डिटेल में पढ़ाऊंगा फ्यूचर में, जब मैं न्यूरॉन पढ़ाऊंगा, नेक्स्ट LECTURE न्यूरॉन का ही है तो वहां बता देंगे। फिलहाल इतना याद रखिए, जो भी चीजों को डिटेक्ट करते हैं वो सेंसरी न्यूरॉन होते हैं, और जो भी न्यूरॉन बॉडी में कोई भी एक्टिविटी कराते हैं या फिर कुछ भी इफेक्ट कराएंगे बॉडी में, कोई हार्मोन सेक्रेशन कराना हो या कुछ भी हो, वो काम मोटर न्यूरॉन्स का होता है, ठीक है। अब सेंसरी और मोटर ये दोनों ही पेरिफेरल नर्वस सिस्टम के अंडर में आते हैं। ये दोनों तरह के न्यूरॉन कहाँ मिलेंगे आपके? ये मिलेंगे आपके पेरिफेरल नर्वस सिस्टम में, ठीक है। ओहो ये ये तो दिखेगा नहीं कलर, चलो भाई दूसरे कलर लेते हैं। हम्म, तो ये सेंसरी हो चाहे मोटर न्यूरॉन हो, ये दोनों तरह के न्यूरॉन किसके हिस्से हैं? पेरिफेरल नर्वस सिस्टम के, पेरिफेरल नर्वस सिस्टम के, ठीक है, ये इनके हिस्से हैं, याद रखना। और जो बीच में है वो सेंट्रल नर्वस सिस्टम का हिस्सा है। खैर ये क्या है ये जानने के लिए इस चैनल पे बने रहना पड़ेगा और मैं आपको सेकंड LECTURE में बताऊंगा, ठीक है। इंटरमीडिएट बोल सकते हो आप फिलहाल इसको, इंटरमीडिएट न्यूरॉन, इंटरमीडिएट, ठीक है। अच्छा जी, यहाँ तक सर मैं आगे होगा, आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा जिससे कि आपको कोई भी दुविधा संकट कुछ भी ना हो, ठीक है। हम्म, आपको कोई भी संकट नहीं होना चाहिए। चलो जी, इसके बाद आगे बात करते हैं, मैं स्क्रीन हटा देता हूँ। हम्म, तो यहाँ पे मैंने फंक्शन बताया अलग अलग, सेंसरी बताया जिसका काम डिटेक्शन का होता है, इंटीग्रेटिव काम इंटीग्रेशन का होता है जो बीच में है, ठीक है, इंटरमीडिएट वाले हैं, और मोटर का काम होता है स्टिमुलेशन या फिर इफेक्ट कराना, स्टिमुलेट करना मतलब कोई भी फंक्शन को बढ़ावा देंगे। अच्छा जी, इसके बाद देखिए यहाँ पे मैंने आपको बताया था जैसे अभी कि बॉडी के अंदर देखो भाई अलग अलग तरह के क्या है, नर्वस सिस्टम है, जैसे कि सेंट्रल नर्वस सिस्टम मैंने आपको बताया था अभी, क्या बताया था, सेंट्रल नर्वस सिस्टम। हम्म हम्म मैंने आपको अभी भी जस्ट सेंट्रल नर्वस सिस्टम बताया था, ठीक है, और पेरिफेरल नर्वस सिस्टम भी बताया था। सेंट्रल नर्वस सिस्टम के दो हिस्से हैं, मैंने आपको अभी भी जस्ट बताया था, दैट इज योर ब्रेन, ठीक है, एंड स्पाइनल कॉर्ड, ठीक है। ऐसे ही पेरिफेरल नर्वस सिस्टम के क्या हिस्से हैं? क्रेनियल नर्व्स हैं और स्पाइनल नर्व्स हैं। हालाँकि एडिशनल और भी दो हैं, जैसे कि मैंने ना टोरा टोरा जब बुक उठाई ही है तो कुछ तो एक्स्ट्रा मिलेगा ही, तो वो एक्स्ट्रा ले लो भाई, क्या जा रहा है एक्स्ट्रा लेने में। तो और जो दो एक्स्ट्रा हैं वो हैं आपके एक्सट्रिंसिक एंटेरिक प्लेक्सस, है ना, जो बॉडी के अंदर मूवमेंट करवाते हैं, और कुछ सेंसरी रिसेप्टर हैं स्किन के रिसेप्टर, समझ में आया ना, रिसेप्टर रिसेप्टर बहुत तरह के होते हैं, ये भी मैं तुम्हें बताऊँगा फ्यूचर में। और गैंग्लिया, अब तो तुमसे रुका नहीं जा रहा होगा सर, गैंग्लिया अब तो बता ही दो, बहुत देर हो गई, गैंग्लिया गैंग्लिया आप कह रहे थे बताएँगे बताएँगे, सर आपने बताया नहीं, तो ठीक है भाई सुनो फिर ध्यान से, तो सुनो ध्यान से, गैंग्लिया क्या होता है? गैंग्लिया कोई भी ऐसी स्वेलिंग होती है या फिर नॉट होता है, स्वेलिंग बोल दो या नॉट बोल दो, ठीक है ना, जो कि स्मॉल मास होते हैं किसकी, नर्वस टिश्यू के, किसके, नर्वस टिश्यू के स्मॉल मास। मास अगर आपको नहीं पता है तो साइंस की डेफिनेशन बता रहा हूँ, मास मतलब होता है अमाउंट ऑफ सबस्टांस, ठीक है, कभी नाक मत कटवा देना आप, इसका मतलब होता है अमाउंट ऑफ सबस्टांस। चलो भाई इंसानों, यहाँ तो तुम्हें पता चल गया है। तो इसके अंदर होता है consisting of primarily of neuron. इसके अंदर देखो होता क्या क्या है, इसके अंदर होता है न्यूरॉन होता है, न्यूरॉन की सेल बॉडीज होती है, ठीक है, न्यूरॉन की सेल बॉडी जो कि कहाँ मिलती है, ब्रेन और स्पाइनल कॉर्ड के बाहर मिलेगी, ठीक है, ब्रेन और स्पाइनल कॉर्ड के बाहर जो मिल रही हैं, जिसके अंदर मेनली क्या होता है, सेल बॉडी होती है, उसी को हम गैंग्लिया बोल देते हैं, गैंग्लिया। तो मतलब कि मान के चलो अगर ये ब्रेन है, मैं ऐसे बना रहा हूँ ब्रेन अब तो ठीक है, और ये स्पाइनल कॉर्ड है, तो उसके बाहर जो भी तुम्हारी सेल बॉडीज आएँगी, सेल बॉडीज जो भी बाहर सेल बॉडीज पड़ी होंगी, उन्हीं को हम गैंग्लिया बोल देंगे। और ये स्वेलिंग ही होती है और कुछ नहीं होता, इनसे क्या फॉर्म हो जाती है, एक स्वेलिंग फॉर्म हो जाती है, ठीक है। इस बकवास से डायग्राम के लिए माफ करें, हालाँकि मेरी डायग्राम इसके लिए इतनी बेकार नहीं है। चलिए आगे चलते हैं। चलो जी इंसानों, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया मैथ करे तुम लोग। चलो भाई, प्लेक्सस आपने पढ़े होंगे भाई, डाइजेस्टिव सिस्टम मैंने पढ़ाया था, दो तरह के प्लेक्सस नहीं होते है ना, एक आपका मूवमेंट कराते हैं, फूड की मूवमेंट कराते हैं, है ना, दो तरह के प्लेक्सस पढ़ाए थे भाई डाइजेस्टिव सिस्टम में, ठीक है, याद रखना, उनको नोट्स को निकाल के पढ़ लीजिएगा। इसके बाद आगे बात करते हैं और now moving forward towards our next topic that is histology of gut. तो ठीक है, देखते हैं। अच्छा जी, हिस्टोलॉजी ऑफ गट शायद मैं दोबारा से पढ़ाऊँगा, मैंने बोला था ना सेल्स में दोबारा से पढ़ाऊँगा, तो इस LECTURE को यहीं खत्म कर देते हैं, कोई बात नहीं, ठीक है। सेल्स को मैं नेक्स्ट LECTURE में पढ़ा दूँगा, इतना पढ़ लीजिएगा आप लोग। और इसको मैं ना सुबह कल, कल मतलब कितनी डेट है, कल है sixteen twelve two thousand twenty two, तो मैं तब इसको लाइव पढ़ाऊँगा सुबह नौ बजे, ठीक है, नौ बजे मिलते हैं, नौ बजे, ठीक है। चलो जी, खत्म करते हैं LECTURE यहीं।